Hi friends, Rajesh from Technobuzznet. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे जो आपका जो poco x2 है, जिसके अंदर आपने MIUI 12 का अपडेट जो है इंस्टॉल कर रखा है, उसके अंदर जो है TWRP custom recovery को आप कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। मैंने इसके ऊपर पहले भी ऑलरेडी वीडियो बनाया था, बट उसमें अब ये प्रॉब्लम आ रही थी कि वो वीडियो जो ठीक तरीके से काम नहीं कर रहा था और लोगों के जो फोन था बूट लूप पे चला जाता था। तो आज ये जो नया वीडियो है ये आपका परफेक्टली काम करेगा, चाहे MIUI 11 हो चाहे MIUI 12 हो। तो वीडियो को पूरा एंड तक देगा, इसके लिए आपको पीसी चाहिए। अगर पीसी नहीं है आपके पास तो अपने आप कोई सेकेंडरी फोन लेके और कुछ के ओटी केबल जिसे आप बोलते हैं उसको लेके भी आप जो है अपने फोन को कनेक्ट करके कस्टम Recovery को फोन के अंदर इंस्टॉल करते हैं। उसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बना रखा है कैसे दोनों फोन को कनेक्ट करके आप अपने फोन के अंदर दूसरे फोन को ऐसे पीसी यूज करके अपने फोन के अंदर कस्टम Recovery को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो उसको भी एक बार चेकआउट कर लीजिएगा अगर इन केस आपके पास पीसी नहीं है, बट मैं रिकमेंड करूंगा आप किसी पीसी को यूज करें। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो किसी भी फोन में कस्टम Recovery install करने के लिए आपके फोन का जो बूट लोडर है वो अनलॉक होना चाहिए। तो फोन का बूट लोडर पहले अनलॉक कर लीजिएगा, उसके बाद कस्टम Recovery install करने के लिए आपको क्या करना है, आपको अपने फोन को फास्ट बूट मोड पे लेके आना है। तो उसके लिए हम फोन को स्विच ऑफ करेंगे और स्विच ऑफ करके हम अपने फोन को फास्ट बूट मोड पे लेके आएंगे। तो जैसे ही आपका फोन जो है स्विच ऑफ हो जाता है, उसके बाद वॉल्यूम डाउन और पावर के बटन को होल्ड रखेंगे एंड आपका फोन जो है कुछ ही देर में फास्ट बूट मोड पे आ जाएगा और आपके फोन पे कुछ इस तरीके की आपको स्क्रीन देखने को मिलेगी जिसपे मी मनी और फास्ट बूट कुछ इस तरीके का आपको स्क्रीन देखने को मिलेगा। अब आपको क्या करना है, जो भी आपके फोन की जो यूएसबी टाइप सी केबल है जो आपको अपने फोन के साथ मिली है, कोशिश ये कीजिए जो ओरिजिनल केबल है वो यूज करें और अपने पीसी या लैपटॉप के अंदर जो है यूएसबी 2.0 का जो पोर्ट होता है उसको यूज करें। यूएसबी 3.0 में आपको एरर्स देखने को मिलते हैं। तो ये देखिए मैंने फोन कनेक्ट कर दिया है अपने पीसी के साथ। हम पीसी के ऊपर चलते हैं। अब पीसी पे आपको कुछ फाइलें चाहिए, इन सभी फाइलों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक तो ये चाहिए आपको TWRP custom recovery file, एक आपको चाहिए ये डिसेबल डीएम वेरिटी की जिप फाइल जो कि आपकी कस्टम Recovery को परमानेंट कर देगी। अगर आप इस फाइल को फ्लैश नहीं करते हैं तो आप जब नेक्स्ट टाइम बूट करने की कोशिश करेंगे तो आपके फोन के अंदर से TWRP remove हो चुकी होगी। दूसरा तीसरा चाहिए आपको ये एडीबी ड्राइवर, जिसको आप अपने पीसी या लैपटॉप के अंदर जो है डबल क्लिक करके अपने पीसी के अंदर इंस्टॉल कर लेंगे। सारी चीजों पर वाई लिखते रहेंगे और इसको इंस्टॉल करते रहेंगे ताकि सभी ड्राइवर्स जो है आपके पीसी के अंदर अपडेट हो जाएं और ये सारे ड्राइवर जो है परफेक्टली आपके पीसी पे काम करें और आपको कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे फेस ना करनी पड़े। उसके बाद जो ये प्लेटफॉर्म टूल्स का फोल्डर है इसको आपने अनजिप कर लेना है और कुछ इस तरह का फोल्डर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसके अंदर आपको जो प्लेटफॉर्म टूल्स का फोल्डर है उसमें कुछ इस तरीके की आपको यहाँ पे फाइलें देखने को मिलती है। तो अब आपने क्या करना है, आपका फोन जो है फास्ट बूट मोड पे, या तो एड्रेस बार के ऊपर लिख दीजिए CMD और एंटर कर दीजिए, कुछ ऐसा आपको कमांड प्रॉम्प्ट विंडो खुलेगी, या फिर अपने जो फोल्डर है उसमें कहीं पे भी जो ब्लैंक स्पेस होता है वहां पर राइट क्लिक करके शिफ्ट का बटन दबा के राइट क्लिक करेंगे, या तो open power shell window here आएगा या ओपन कमांड विंडो हेयर, जो भी आता है आप उसको यूज कर लीजिए। मैं ओपन कमांड विंडो हेयर कर लेता हूं और इस फोल्डर को अब हम जो है मिनिमाइज कर देते हैं। अब आपने क्या करना है, यहाँ कमांड लिखनी है बूट डिवाइसेस। जैसे आप फास्ट बूट डिवाइसेस लिख लेंगे, एंटर करेंगे, आपको कुछ सीरियल नंबर देखने को मिलेगा और फास्ट बूट यानी कि आपका फोन जो है कनेक्टेड है पीसी के साथ या लैपटॉप के साथ। अब अगली कमांड आपने रन करनी है फास्ट बूट, फ्लैश कर रहे हैं हम recovery, R E C O V E R Y, fast boot flash recovery, उसके बाद स्पेस देखिए, ये TWRP की जो फाइल है इसको ड्रैग कर लेंगे। याद रखिएगा Recovery के बाद स्पेस होना चाहिए और एंटर कर देंगे। अब यहाँ पे आएगा सेंडिंग Recovery, राइटिंग Recovery और उसके बाद जो है ये कंप्लीटली फ्लैश हो जाएगा। तो अब देखिए Recovery जो है हमारे फोन के अंदर फ्लैश हो चुकी है। अब हम फोन पे चलते हैं और फोन पे हम वॉल्यूम अप और पावर के बटन को होल्ड रखेंगे। देखिए वॉल्यूम अप और पावर के बटन को होल्ड करने के बाद ही आपका फोन जो है TWRP मोड पे आएगा। अभी आपके फोन के अंदर जो है TWRP तो इंस्टॉल हो गई है, बट वो परमानेंट नहीं हुई होगी, क्योंकि जैसे आप नेक्स्ट टाइम बूट करेंगे वो Recovery जो है आपके फोन से रिमूव हो चुकी होगी। तो उसको परमानेंट करने के लिए अब आपने क्या करना है, पहले आप एक बार अपने फोन की कस्टम Recovery पे आइए। शुरू शुरू में आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा, डिले देखने को मिलेगा और ये काम भी नहीं करेंगे बटन्स। एक बार देख पा रहे होंगे बटन्स काम नहीं कर रहे हैं, तो आप एक बार स्क्रीन ऑफ करेंगे, स्क्रीन ऑन करेंगे, स्वाइप टू अनलॉक, उसके बाद जो है Recovery आपके काम करना शुरू कर देगी। अब आप फिर से फोन को थोड़ी देर छोड़ दीजिए और पीसी पे ही चलिए। पीसी में अपनी पीसी में जाइए और अपना जो Redmi phone है यानी कि poco x2 जिसको Redmi K30 बोलते हैं, वो आपको वहां देखने को मिलेगा। उसको ओपन करेंगे, उसके इंटरनल स्टोरेज में जाएंगे और ये डिसेबल डी एम की फाइल है इसको यहाँ पेस्ट कर देंगे। तो मैं फिर से पेस्ट करता हूँ, मैंने ऑलरेडी पेस्ट कर रखी थी। तो ये देखिए ये फाइल जो है हमने सेव कर ली है। अब फिर से हम फोन पर चलते हैं, हमारा पीसी काम खत्म हो गया है, इसको हम डिस्कनेक्ट कर देते हैं। ये देखिए मैं डिस्कनेक्ट कर देता हूँ उसको। अब पीसी का काम हमारा खत्म हो गया। अब इंस्टॉल पे जाइए, ये जो फाइल थी इसको सिलेक्ट करेंगे और स्वाइप टू कंफर्म फ्लैश कर लेंगे। अब जो है ये आपके फ़ोन के अंदर जो फ्लैश हो जाएगी और TWRP custom recovery जो है आपके फ़ोन के अंदर परमानेंट हो जाएगी। तो इस तरीके से जो है आप poco x2 के MIUI 12 या MIUI 11 के वर्जन के अंदर जो है TWRP custom recovery को इंस्टॉल कर सकते हैं। आप देख पा रहे हो कोई भी एरर अभी तक देखने को नहीं मिला है। मैं आपको बूट भी करके दिखाऊंगा कि हमारा फोन जो है बूट होता है कि नहीं होता। लास्ट में आपको कुछ एरर देखने को मिलेगा, फेल टू माउंट ODM, इसको इग्नोर कर दीजिएगा। आपको बस ये ध्यान रखना है कि डन अपडेटिंग पार्टीशन डिटेल्स सारी हमारी कंप्लीट हो गई है। ये देखिए रीबूट सिस्टम कर देते हैं। अब जो है हमारा फोन जो है कस्टम Recovery जो फ्लैश हो चुकी है उसके साथ बूट करेगा और हम MIUI 12 के ऊपर सक्सेसफुली रन कर चुके होंगे। मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ एक बार कि हमारा फोन जो है अब कस्टम Recovery पे बूट होता है कि नहीं होता है, हमारी Recovery परमानेंट हुई है कि नहीं हुई है, कहीं वापस से हमारी Recovery रिमूव होकर मी की स्टॉक Recovery तो नहीं आ गई है, तो हम इसको एक बार बूट होने देते हैं। तो ये देखिए फाइनली जो है फोन बूट हो गया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ Recovery मोड पर फिर से बूट करके कि हमारा फोन जो है Recovery मोड पर जाता है कि नहीं। तो उसके लिए हम फिर से इसको पावर ऑफ कर देते हैं। जैसे ही फोन पावर ऑफ हो जाता है तो Recovery मोड के लिए क्या कमांड थी आपकी, बटन्स वॉल्यूम अप, पावर के बटन को होल्ड रखिए। अब आपका फोन जो है कस्टम Recovery के ऊपर बूट करेगा। जो मी की स्टॉक Recovery है वो कंप्लीटली जो है आपके फोन से रिप्लेस हो चुकी होगी। तो ये देखिए हम बूट कर चुके हैं। अब हमारे फोन के ऊपर TWRP की स्क्रीन आ गई। अगर आप रूट करना चाहते हैं तो इसके बाद जो है सिंपल एक फाइल आपने फ्लैश करनी होती है मैजिस्क मैनेजर की, उस जिप फाइल को फ्लैश कर लीजिए डाउनलोड करके और आपका फोन रूट भी हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है आप अपने फोन के अंदर जो है poco x2 जिसके अंदर MIUI 12 रन कर रहा है उसके अंदर जो है कस्टम Recovery को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो।
तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट जरूर कीजिएगा, like comment share and subscribe करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.